सावन शुरू होने से पहले Kanwar Yatra रूट पर पड़ने वाली दुकानों को लेकर योगी सरकार का जो आदेश है उसे लेकर सियासत तो गर्म है ही, साथ ही social media पर भी विवाद चल रहा है, जिसमें अब नया नाम जुड़ गया है Bollywood actor Sonu Sood का। योगी सरकार के आदेश के मुताबिक यूपी में Kanwar Yatra पर दुकानदार को अपना नाम लिखना होगा। इसमें दुकान मालिक का नाम और डिटेल लिखी जाएगी। इसे लेकर social media platform x पर sonu sood ने एक ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि हर दुकान पर केवल एक nameplate होनी चाहिए, इंसानियत। Sonu Sood की इस पोस्ट पर Bollywood actress और मंडी सांसद Kangna ranaut का भी जवाब आया। उन्होंने एक्स पर लिखा कि सहमत हूँ, हलाल की जगह भी मानवता लिखना चाहिए। Sonu Sood के इस पोस्ट को फैंस उनके यूपी सरकार के आदेश से जोड़कर देख रहे हैं और उनकी सोच की तारीफ भी कर रहे हैं। कई लोग आलोचना भी कर रहे हैं, कमेंट बॉक्स में सोनू को गलत बता रहे हैं, मसखरी कर रहे हैं, कुछ लोग मजाक उड़ा रहे हैं। हारून खान नाम के यूज़र ने लिखा कि actor Sonu Sood पर यूएपीए के तहत मामला दर्ज किया जाना चाहिए और मानवता को बढ़ावा देने के लिए जेल भेज देना चाहिए, तंज कर रहे हैं। बुलेट ब्रेकिंग नाम के एक यूज़र लिखते हैं कि आपकी इस एक लाइन से पूरे विश्व में शांति आ गई और मानवता का बोलबाला हो गया, इसके लिए धन्यवाद। रंजीत सिंह नाम के यूज़र ने लिखा कि पहचान जाहिर करने में कोई दिक्कत नहीं, भारत के हर एक नागरिक को जानने का अधिकार है और ये चुनने का भी कि क्या खाना है और कहाँ खाना है। हर एक को अपनी पहचान पर गर्व होना चाहिए, ये छुपाने वाली बात नहीं है। इंदर जय गोसाई ने कमेंट किया, ये लिखा कि मानवता मुर्गे का मीट और मानवता बकरे का मीट, ये nameplate कैसा रहेगा, कृपया मार्गदर्शन कीजिए, आप तो सर्वज्ञानी हैं। पुखराज माली ने लिखा कि रात दिन हिंदुओं की जाति उपजाति की गणना की बात करने वाले एक अलग पहचान को अलग करके इसी आधार पर राजनीति कर रहे थे, तब आप कहाँ थे, तब ये आपको दिखा नहीं और आज आप मानवता का ज्ञान देने लगे हैं। लवकेश कटारिया ने लिखा कि मैं आपसे पूरी तरह सहमत हूँ सर, लेकिन जानबूझकर खाने पर थूकना और स्वच्छता का क्या? Food safety and standards licensing and regulation of food businesses regulation 2011 के तहत खाने की दुकानों पर फूड लाइसेंस दिखाना अनिवार्य है। साथ ही लाइसेंसिंग अथॉरिटी को प्रमाइसिस का एक्सेस देना अनिवार्य है, यानी वो चाहें तो प्रतिष्ठान में आकर देख सकते हैं। अगर लाइसेंस में किसी तरह का बदलाव होता है तो भी लाइसेंसिंग अथॉरिटी को सूचित करना दुकानदार के लिए अनिवार्य है। ये नियम है जो लागू हो रहा है, उस पर लोग अपनी राय रख रहे हैं। Food security and safety act 2006 के नियम के मुताबिक रेस्टोरेंट और ढाबे के मालिक को अपनी फर्म का नाम, अपना नाम और लाइसेंस नंबर लिखवाना होता है। इसका हवाला देते हुए योगी सरकार के इस कदम का बीजेपी ने बचाव किया। बीजेपी IT cell के प्रमुख अमित मालवीय ने एक्स पर लिखा Uttar Pradesh सरकार 2006 में समाजवादी पार्टी की सरकार द्वारा खान पान व्यवसाय के लिए बनाए गए नियमों को मात्र लागू कर रही है, इसे लेकर लोग उत्तेजित क्यों हो रहे हैं? कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने इस मसले पर लिखा कि यह मुसलमानों के आर्थिक बॉयकॉट की दिशा में उठाया कदम है या दलितों के आर्थिक बॉयकॉट का या दोनों का, हमें नहीं मालूम। इससे पहले असदुद्दीन ओवैसी ए I am I am के मुखिया और सांसद हैं हैदराबाद के, इन्होंने इस आदेश को लेकर social media platform x पर लिखा था, Uttar Pradesh पुलिस के आदेश के अनुसार अब हर खाने वाली दुकान या ठेले के मालिक को अपना नाम बोर्ड पर लगाना होगा ताकि कोई कांवड़िया गलती से मुसलमान की दुकान से कुछ ना खरीद ले। इसे दक्षिण अफ्रीका में अपार्थाइड कहा जाता था और हिटलर के जर्मनी में इसका नाम ह्यूडन बायकॉट था। उत्तराखंड में फरमान जारी हो गया है। वैसे अब इसके बाद यूपी के बाद उत्तराखंड के हरिद्वार के एसएसपी ने भी एक ऐसा ही आदेश जारी किया। एसएसपी प्रमेंद्र सिंह डोभाल ने कहा, Kanwar Yatra के दौरान ऐसे सभी लोगों को जो होटल या ढाबे का संचालन करते हैं या फिर रेहड़ी ठेला लगाते हैं, उन्हें आदेश दिया गया है कि अपनी दुकान के आगे मालिक का नाम, क्यूआर कोड और मोबाइल नंबर लगाएं। व्यक्ति ऐसा नहीं करेगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, साथ ही उसे कांवड़ मार्ग से भी हटा दिया जाएगा। एसएसपी ने कहा कि उन्हें पता चला है कि इससे पहले पहचान छिपाकर होटल या ढाबे के संचालन से अप्रिय स्थिति पैदा हुई थी। इस साल Kanwar Yatra 22 जुलाई से शुरू हो रही है। सावन का महीना 22 जुलाई से शुरू होकर 19 अगस्त को समाप्त होगा।